साथ में आर्थिक सेंसस में आपका स्वागत है भारत में अब तक हुए सभी आर्थिक सेंसस या गणनाओं में होने वाला ये अब तक का सबसे बड़ा सेंसस है कोई भी सर्वे या सेंसस तब तक प्रभावशाली या अच्छा नहीं हो सकता जब तक उसे करने वाले गणनाकार यानि आप लोग उसे ठीक से पूरा नहीं करते गणना करना यानि गिनना आपका मुख्य काम है हर व्यक्ति के घर, धाचा, दुकान, कार खाने तक जाना इसमें हमारी जिम्मेदारी भी बड़ी हो जाती है तो आईए अपना काम शुरू करने से पहले ये जान लेते हैं कि अपने काम को बेहितर करने के लिए हम किस तरह की योजना बना सकते हैं अपने काम पर निकलने से पहले ये देख लीजिए कि आपने आज के काम के लिए आवश्चक सभी सामान रख लिए हैं जैसे टैबलेट, एक अतिरिक्त चारजर, पैन, रजिस्टर, UFS ब्लॉक का मैब, पानी की बोतल इत्यादि सबसे पहले शेहरी इलाके के उस नक्षे को देखिए जो आपको दिया गया है UFS ब्लॉक की बाउंडरी का चक्कर लगा कर उसे सुनिश्चित कर लिए उस खेत्र के जानकार से मिलकर पता लगा लिए कि ब्लॉक में कितने घर, परिवार तथा उद्यम है इसके बाद अपने लिए एक कारेकुशल रास्ता देखिए जिससे आप अपने काम को बेहतर तरीके से पूरा कर सकते हो शेहरी इलाकों में कम जगह पर ज्यादा लोग रहते हैं यानि एक छोटी जगह में अधिक परिवार रहते हैं ऐसे में आपको अपने लेयाउट नक्षे को अपडेट भी करना होगा अपने काम को अच्छी तरह समझ लें ताकि जब आप गणना करने जाएं तो आप अपने उद्देश को अच्छी तरह समझा सकें आपको स्थानिय स्थितियों की जानकारी होनी चाहिए संभव हो तो स्थानिय बोली नहीं बात कीजिए शहरी इलाकों में घर के मुख्य भवन के आकार से अपना लक्षे मत निरधारित कीजिए शहरी इलाकों में एक ही मुख्य भवन में एक से ज्यादा परिबार या आर्थिक गतिवेधियां मिल सकती है गणना कारों के प्रशिक्षन में पूरा ध्यान लगाईए जब आप अपने काम के लिए योजना बनाते लिए तो ये ध्यान रखिए कि इस योजना में आपको एक निश्चित समयावधी में अपना काम पूरा करना है लेकिन इसके लिए काम में जल्दबाजी मत कीजिए क्योंकि आपके लिए सही जानकरी लेना ज्यादा जरूरी है जल्दी काम करने की जगे सुविधा और सुघरता का ध्यान रखिए भारत के सात्वें आर्थिक सेंसस की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि आप एक बेहतर योजना बनाएं और उसे ठीक से अंजाम दें